विल्कम बैग टो मेगे चैनल तो फ्रेंड़ आज हम बात करेंगे मधु कामिनी प्लांट के बारे में आप मेरे सामने देख रहे हैं यह मधु कामिनी का प्लांट है तो मुझे एक कमेंट आया था उनके प्लांट पर फूल नहीं आ रहे हैं तो मुझे लगा एक वीडियो शेयर करते हैं इसकी केर पर ताकि आपको पता चल जाए कैसे आपके प्लांट पर ज़ादा से ज़ादा फूल आ सकते हैं और कैसे आप अपने प्लांट की केर कर सकते हैं ताकि आपके घर कोई खुसबू से महका सके तो ये मधुकामीनी का जो प्लांट होता है इसे मुरयया पैनिकुलाटा भी बोलते हैं और इसकी बहुत सारी वेराइटी भी मिलती हैं में पास इसकी एक वेराइटी और है उसे टेबल कामीनी भी बोलते हैं मीनी कामीनी भी बोलते हैं कई सारी वेराइटी इनकी होती हैं और इनके फूल जो आते हैं यह गुंचों में आते हैं यह देखे इस तरीके से एक ही जगह इसके कई सारे फूल निकलते हैं एक ही ब्रांच पर और यह प्लांट जो होता है इसकी खुसबू इसके फूलों की इतनी अच्छी होती है इसके आसपास से निकलते ही बड़ी अच्छी भीनी भीनी से खुसबू आती है तो इस प्लांट को आप अपने गार्डन में जरूर एड़ करें तो वेराइटी तो आपको इसकी मिल ही जाएंगी और बहुती ज़्यादा महंगा भी नहीं मिलता है तो ये 50 और 60 के आसपास ही मिल जाएगा तो आप इसे अपरेल में नरसरी से परचेस कर सकते हैं इसके अलावा इस प्लांट पर ये प्लांट कभी सूकता नहीं है एक पेरीनियल प्लांट है पूरा साल चलने वाला प्लांट है बस फर्क इतना है कि सर्दियों में फ्लावरिंग इसकी थोड़ी कम हो जाती है नहीं तो एक भी लेवस इसकी यलो नहीं होती है मतलब खराब नहीं होती है बिल्कुल भी ऐसा के ऐसा ही ये प्लांट दिखाई देता है में पास ये तीन साल पूराना प्लांट है होते हैं जो की भोती मतलब कम केर वाले प्लांट होते हैं उन्हें hardy सा बोल देते हैं तो इस प्लांट की बात करें तो इसे direct सल लाइट में आप रखिए मैंने इसे पनी पर रखा हुआ है और पूरा दिन की धूप इस पर पड़ती है तो इस प्लांट का कोई कुछ नहीं बिगड़ने वाला है बिल्कुल भी पूरा दिन की धूप में रखिए या इंडोर में रखिए इंडोर में भी आपको ऐसी ही जगा रखना है जहां पर इसे कम से कम दो से त और जैसे बाकी के प्लांट पर हम इस प्रे करके पानी डालते हैं इस प्लांट पर आपको इस प्रे करके पानी नहीं डालना है क्योंकि इसके फूल बहुत ही नाजुक से होते हैं थोड़ी तेज हवा चलने से भी और पानी जैसे में डालती हूं तो पानी के वारा लगते ही गिर जाते हैं नीचे, तो आपको इसमें सिर्फ नीचे ही पानी डालना है, इस्प्रे करके इसमें पानी ना डालें, और पानी इसमें आप रोज डालें, गर्मियों में, सर्दी में अगर आप एक दिन छोड़के भी पानी डालेंगे, तो भी अच्छे से आपके पास रहेग एक हिसा आपको मिट्टी लेनी है और एक हिसा आपको वर्मी कमपोस्ट लेना है अगर आपके वहां की मिट्टी जो थोड़ी हार्ड है तो आप उसमें रेत मिला लीजे इसके अलावा आपको रेत मिलाने की जरुरत नहीं है सिर्फ वर्मी कंपोस्ट और गोबर की खाद और मिट्टी इन तीनों चीजों का मिश्रण ही प्लांट के लिए बहुत अच्छा होता है तो इन तीन चीजों का एड़ कीजिए आप और अपने प्लांट को लगा दीजिए बहुत आसानी से ग्रोख हो जाएगा अभी बात कर लेते हैं इस प्लांट को आपको फर्टिलाइजर कब करना है खाद इसमें आपको कब डालनी है तो 15 दिन में एक बारा आपको इसमें लिक्विड बना के जरूर डालना है लिक्विड बना के क्या होगा उससे आपके फूल अच्छे आएंगे और ज्यादा मतलब छोटे भी नहीं होंगे अच्छा साइज रहेगा फूलो का भी ये देखिए नहीं तो इस पर बिल्कुल छोटे-छोटे से फ्लावर आते हैं और अभी मैं इतनी केर करते हूं तो इस पर फूलो का साइज इसका अच्छा है तो आप इसमें पंदा दिन में एक बार के एक दो दिन रख दीजिए उसके बाद जो आपका पानी वो हो जाएगा वो आपको इसमें डाल देना है बनाना पील बोलते हैं उससे भी बहुत अच्छी आपके प्लांट को ये एनर्जी देगा और फ्लावरिंग के लिए भी बहुत अच्छी हैल्प मिलेगी बनाना प पील भी इसमें यूज कर सकते हैं अभी बात करते हैं इस प्लांट को ग्रो करने कि आप इसे ग्रो कैसे करते हैं तो बरसात के मोसम में अभी जब रैनी डेल्स हमारे चलेंगे उस टाइम पर हम इसे कटिंग से ग्रो कर लेते हैं तो कटिंग देखिए आप हमें इसकी ऐसी ह प्लांट पर इसका बीज बनता है यह इसका बीज दिखाती हूं यह मैंने इसका बीज सिर्फ दिखाने के लिए एक रखा हुआ है इस तरीके का बीज बनता है इसका तो यह बीज बन जाएगा इसका इसे हम हटा लेंगे और इससे भी सित ग्रो कर सकते हैं अगर आपको बीज नहीं चाहिए तो जैसे ही आपके प्लावरिंग अभी बंध हो जाएगी अभी ये फ्लावर दे रहा है लेकिन जब इस पर फ्लावरिंग बंध हो जाएगी हम इसे थोड़ा-थोड़ा कट कर देंगे मैं क्या करती हूँ जब भी इस पर बूल आने बंध हो जाते हैं तो इस तरीके से मैं इसे सभी इसके टोप से हलका-हलका कट कर देती हूँ इससे क्या होता है इस पर ज़्यादा से ज़्यादा ब्रांचिज निकलती हैं और ये फ्लावरिंग बहुत अच्छी करता है इस तरीके से मैंने भोध कट किया हुआ है इसको तो आप भी अपने प्लावर देना बंध हो जाए तो आप उसे कट कर दीजे उससे आपके प्लावर और जादा फ्लावर आएंगे और जादा ब्रांचीज निकलेंगी आपको कभी भी कट करते हुए यह नहीं सोचना चाहिए कि plant हमारा खराब ना हो जाए कट करने से plant खराब नहीं होता है otherwise बहुत अच्छी growth निकल कर आती है बहुत सारी कईस कईस सारी मतलब branches निकल कर आती है कट करने से तो आपको time time से cut जरूर करना चाहिए प्लांट को उससे आपके प्लांट को बहुत अच्छी दुबारा से ग्रोथ निगलके आएगी और फूल भी ज़्यादा आएगी तो यह ऐसे जो प्लांट होते हैं इनके जितनी ज़्यादा ब्राँच होती है उतनी ज़्यादा यह फ्लावरिंग करते हैं तो friends I hope आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए और पसंद आए तो please वीडियो को like जरूर करें और चैनल को subscribe जरूर करें ताकि आपको gardening की अच्छी अच्छी ऐसे ही वीडियो देखने को मिलती रहें इस वीडियो में इतना ही नेक्स्ट वीडियो में आपसे फिर मुलाकात होगी तब तक के लिए बाई बाई